मुझजफर नगर में पोलिस और बदमाशों के बीच मुटभेड हो गाई 25,000 का एनामी बदमाश गोली लगने से घायल हो गया है बाईक और तमंचा इसके पास से बरामत किया गया है घायल बदमाश के खिलाफ कई केसें बताया जा रहा है कि मनसूर पूर ठानी शित्र में प असूर पूर ठाने के पास पुलिस और बदमाश की मुटभेड हो गया है और बीजेपी ने राजसभा चुनाव के लिए उत्ता प्रदेश में सात उमिदवारू के नामों का एलान कर दिया उत्ता प्रदेश में अमरपाल मौरे, सातना सिंग, चौधरी तेच्वेर सिंग, संगीता बलवान, नवीन जैन, आरपियन सिंग और सुधान चुत्रवेदी को टिकट दे दिया क्या, यह वो नाम जिसमें से 6 नए हैं, यानि कि बीजेपी ने इस बार राजसभा के लिए 6 नए चेहरों का दाव खिल दिया है, जिनकी जीत लगभा तैमानी जा रही है लोगसभा चुनाव से पहले राजसभा का दंगल शुरू हो चुका है, चेहरे फाइनल हो गया है और उन प्रत्याशियों को मैदान में उतारा गया है, जिससे 24 का संदेश दिया जा सके और इसी रणीती के साथ बीजेपी ने नए चेहरों पर भरोसा जताते हुए सियासी समीकरण सादनी की कोशिश की है राजसभा में नए चेहरों पर भरोसा बीजेपी ने साथ में से छे नए चेहरे उतारे है सुधाशुत रिवेदी को रिपीट किया गया है काशी छेत्र के प्रभारी अमरपाल मौरि को राजसभा का टिकट मिला गाजीपुर की संगीता बलवंद को भी मौका मिला है आरपियन सिंग को राजसभा भेजा जा रहा है तो वही तेजवीर सिंग और साधना सिंग को भी मौका मिला है राजसभा चुनाओं के लिए प्रत्याश्यों के नाम का एलान लोग सभा चुनाओं के लिहास से काफी एहम है क्योंकि बीजेपी ने इसके जरीए छेत्रवार्थ पूरफ से पश्चिम और उत्तर से दक्षिन को साथने की प्लानिंग की है भार्दी यंदा पार्टी ने उच्छ सदन के लिए अपने नामों का एलान कर दिया है इस लिस्ट में इस बात का खास ख्याल लखा गया है कि सभी जाती के लोगों को सही से प्रतित जाया सके इन सब के बीच में सबसे खास बात ये है कि आरपी एन सिंग जो की उत्तर प्रदेश वे पुरवान चल साते हैं उनको राज सभा का प्रत्याशी बनाया गया है 2022 के विधान सभा चुनाओं से ठीक पहले कॉंग्रेज छोड़ करके आरपी एन सिंग ने बीजेपी का दामन थामा था और उन लोग सभा के परबलतम दावेदार माने जा रहे थे राज सभा सांसत की 10 सीटों के लिए होने वाले चुनाओं में विजेपी को साथ और समाजवादी पार्टी को 2 सीट मिलना तै है अगर विजेपी ने 7 सीटों पर संतोष कर लिया तो सभा को 3 सीट मिलेगी लेकिन बीजेपी ने आटवी सीट के लिए संघश किया तो चुनाओं की नौबत आएगी राजिसभा चुनाओं में एक सीट के लिए 40 विधायकों का मत चाहिए बीजेपी के पास 277 मत होने से 7 सीट पहले से तह है समाजवादी पार्टी के पास 117 विधायक होने से 2 सीट तह है ऐसे में 8 वी सीट के लिए बीजेपी SP वे फाइट होगी आटवी सीट के लिए बीजेपी को 40 और सभा को 1 सीट चाहिए ऐसे में जानकारों का कहना है कि ये भी संबव है कि बीजेपी साथ ही सीट पर संतोश कर चुनाव को निर्विरो संपन कराए लेकिन जिस तरह से राजसभा के लिए चुनावी महौल तैयार हो रहा है ऐसे में आठवी सीट की फाइट जबर्दस्थ होने वाली है ब्यूरो रिपॉर्ट न्यूज 18 और मतुरा से तीन बार के लुकसभा सांसद रहे चौधरी तेजवीर सिंग को बीजेपी ने राजसभा के लिए नामत किया है तेजवीर सिंग ने न्यूज 18 से खास बाच्छित की है सुनिए ज़रा क्या कहा उन्होंने देखें मैं पार्टी का एक निष्ठावान कारेकलता हमेशा से रहा हूँ और पार्टी के हर पदपे संग्ठन में मैंने काम किया है छोटे से लेके बड़े पत्त तक है और मैंने हमेशा कारेकलताओं का सम्मान जो देना चाहिए एक राजनेता को कारेकलताओं का हमेशा सम्मान ने किया है कारेकलता आज भी मुझे 20 साल हटे हुए हो गए लोकसभा से लेकिन कारेकलता मुझे आज भी सांसद कहता है और उसी रूप में मुझे मेरे कारेकलता देखते है तो सबसे पहले तो मुझे जो आशिरवाद है वो यहां के कारेकलता का मुझे मिला है और उसका यह सुपर नाम है मैं धन्यवाद देना चाहता हूं आदर्नी मोदी जी को आदर्नी अमिस्टा जी को और आदर्नी नड्डा जी को और प्रदेश में अपने यस्वच्वी प्रदेश अद्यक्ष अपने माननी मुख्यमंतरी जी और यूपी के सियासर से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है रल्डी मुख्या जैन चौधरी के एंडिये में शामिल होने के संभावनाओं के बीच आरल्डी में खमासान मचा हुआ है। नाराज चल रहे हैं। नाराज होने की वज़ा से आयूध्या जाने वाले तमाम विधायकों के साथ ये नाराज विधायक का आयूध्या नहीं गये थे। आयूध्या जाने पर भी पार्टी में दूफार देखने को मिल रही है। और कि अप्रों के आयूध्या जाने जाने बीधायकों का आयूध्या जाने नहीं ग्याराज भी प्राटी में जाने में दूफारा रहा है।